Let's improve English. Hey everyone, welcome to Let's Improve English. हमेशा की तरह इस वीडियो से भी आपकी English इंप्रूव होने वाली है। मैं कुछ ऐसे हिंदी फ्रेजेस को English में बताना आपको सिखाना चाहता हूँ जो थोड़े से कंफ्यूजिंग होते हैं मगर बहुत ही यूज़फुल होते हैं। हिंदी के कुछ ऐसे फ्रेजेस, कुछ यूज़फुल सेंटेंस स्ट्रक्चर्स जो आपको सीखने में बहुत मज़ा आने वाला है। जैसे हमें कहना है चिंता मत करो, मैं उस बात का ध्यान रखूँगा। वैसे ही इस बात का ध्यान रखना कि सभी मेहमानों को चाय मिल जाए, इस बात का ध्यान रखना, मैं उस बात का ध्यान रखूंगा। हम कह सकते हैं don't worry I will see to it. Don't worry I will see to it. See to it इसका मतलब है मैं इस बात का ध्यान रखूंगा। I will keep this thing in my mind. I will make sure that this doesn't happen, anything doesn't happen. I will make sure that something happens the way we want it to happen. चिंता मत करो, मैं उस बात का ध्यान रखूंगा। I will keep that in mind. I will see to it. So see to it का मतलब होता है to make sure और check that something is done. इस बात का ध्यान रखना कि सभी मेहमानों को चाय मिल जाए। See to it that all guests get tea. See to it that all guests get tea. यहाँ पर आप चाहें तो टू इट को अवॉइड भी कर सकते हैं, सिर्फ इतना भी कह सकते हैं see that all guests get tea, यानी इस बात का ध्यान रखना, देख लेना सभी को चाय मिल जाए, सभी मेहमानों को। मैं ध्यान रखूंगा कि उसे टाइम पे खाना मिल जाए। ध्यान रखना कि दिन में दूध उबल जाए। दिन में दूध उबलना बहुत ज़रूरी है, उबाल देना दूध। I'll see that he gets food on time. I'll see that he gets food on time. मैं ध्यान रखूंगा कि उसे टाइम पे खाना मिल जाए। तो सी का मतलब देखना होता है, लेकिन सी का मतलब इस सेंस में होता है किसी बात को मेक श्योर करना, किसी बात को पक्का कर लेना, उसको कंफर्म कर लेना होता है। यहाँ पर किसी चीज़ को सर्टन कर लेना होता है कि ऐसा हो जाए, उस बात का ध्यान रखना। See that the milk is boiled during the day. देख लेना दूध ज़रूर उबल जाए दिन में। मैं ध्यान रखूंगा कि कोई सजावट खराब ना कर दे। मैं ध्यान रखूंगा कि कोई सजावट खराब ना कर दे। क्या तुम इस बात का ध्यान रखोगे कि रात को बत्ती बंद हो जाए? रात को लाइट ज़रूर बंद करके सोना, इस तरह से। I'll see that no one ruins the decoration. I'll see that no one ruins the decoration. यानी मैं इस बात का ध्यान रखूंगा कि कोई भी सजावट को खराब ना करे। क्या तुम इस बात का ध्यान रखोगे कि रात को बत्ती बंद हो जाए? Will you see to it that the light is turned off at night? Will you see to it that the light is turned off at night? खाना लगाओ, बहुत जोरों की भूख लगी है। कहना है तुम्हें गर्म खाना परोसना चाहिए, गर्म गर्म परोसना चाहिए, ठंडा हो गया अब। Serve the food, I am starving, I am famished. Famished होने का मतलब या फिर कहना है कि I am starving, तो इसका मतलब है मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी है, भूख से जान निकल रही है। Serve the food, खाना लगाओ। I am starving, I am famished, मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी है, खाना ज़रूर लगाओ।
तुम्हें गर्म खाना परोसना चाहिए। You should serve hot food. You should serve hot food यानी गर्म खाना आपको सर्व करना चाहिए, उसे ठंडा नहीं होने देना चाहिए। तो यहाँ पर आपने सर्व का मतलब देखा परोसना, खाना परोसना। और वैसे किसी को सर्व करना मतलब होता है उसका, उसकी कुछ सेवा करना, उसके लिए कुछ काम करना, किसी को सर्व करना। और वैसे दूसरे तरीके से सर्व का एक और मतलब होता है जब हम कहना चाहते हैं ना कि कोई चीज़ किसी चीज़ का काम करेगी। जैसे कि इस सेंस में देखिए आप, ये कमरा गेस्ट रूम का काम करेगा। तो भाई और तो कोई हमारे पास गेस्ट रूम तो है नहीं स्पेशली, ये कमरा गेस्ट रूम का काम करेगा। तो जब हम कहना चाहते हैं कि ये चीज़ इस चीज़ का काम करेगी, तब हम सर्व का यूज़ इस तरह करेंगे। This room will serve as a guest room. This room will serve as a guest room. To be suitable for a particular use, especially when nothing else is available. जब कुछ भी और अवेलेबल नहीं है तो कोई चीज़ से हम किसी चीज़ का काम ले लेते हैं, यानी कि that serves as something. ये प्लेट ट्रे का काम करेगी। अब हमारे पास स्पेशली ट्रे तो है नहीं, यही प्लेट ट्रे का काम करेगी। This plate will serve as a tray. This plate will serve as a tray. सही हुआ उसके साथ, ऐसा ही है वो, उसके साथ ये होना चाहिए। यहाँ पे सर्व से बनने वाला एक ईडियम मैं यूज करने वाला हूँ, आपको सिखाना चाहता हूँ। It serves him right. It serves him right. जब ये कहते हैं तो इसका मतलब है हाँ एकदम सही हुआ उसके साथ, यही होना चाहिए था उसके साथ, एकदम सही हो गया। It serves him right. Let's look at another example. तूने उसे मारा था ना, सही हुआ तेरे साथ, मारा था ना तूने उसे। It serves you right for hitting him. It serves you right for hitting him. यानी तूने उसे मारा था ना तो सही है, उसकी तेरे को सही सजा मिली है। You deserved it. तूने उसे मारा था ना, सही हुआ तेरे साथ। It serves you right for hitting him. So you can say to someone that it serves him right for doing something. ऊपर वाले की माया ऊपर वाला ही जाने। English में कहेंगे only God knows what he has in mind. Only God knows what he has in mind. यानी उनके दिमाग में क्या चल रहा है, मन में क्या चल रहा है, उनकी क्या माया है, उनका क्या मैजिक है, वही जाने। हम ऐसे भी किसी को कह देते हैं तेरी माया तू ही जाने, अब तू क्या करता है क्या नहीं करता तू ही जाने। Only you know what you have in your mind. Only you know what you have in your mind. बात पहले ही बहुत आगे तक बढ़ गई है। बात पहले ही बहुत आगे तक बढ़ गई है। मुझे नहीं पता था कि बात इतनी आगे तक बढ़ जाएगी। इन सेंटेंसेस के लिए हम कैसे कह सकते हैं? Things have already gone too far. Things have already gone too far. मुझे नहीं पता था कि बात इतनी आगे तक बढ़ जाएगी। I didn't know that things would go so far. I didn't know that things would go so far. उसकी बात सच साबित हो गई है। जैसे हम कभी-कभी कहते हैं ना, हाँ भाई वो सही कह रहा था, जो उसने कहा था ना वही हुआ, उसकी बात सच साबित हो गई है।
मुझे किसी को कुछ साबित करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे किसी को कुछ साबित करने की ज़रूरत नहीं है। He has been proved right. He has been proved right यानी उसकी बात सच साबित हो गई है। What he said has happened. मुझे किसी को कुछ साबित करने की ज़रूरत नहीं है। I don't need to prove anything to anybody. I don't need to prove anything to anybody. तुमने सो जाओ सो जाओ की रट क्यों लगा रखी है? तुमने सो जाओ सो जाओ की रट क्यों लगा रखी है? बार बार मुझे क्यों कहे जा रहे हो कि सो जाओ सो जाओ, क्यों ये रट लगा रखी है? Why have you been, why have you been यानी तब से मुझे तुम क्यों फोर्स कर रहे हो, पुश कर रहे हो, कंपेल कर रहे हो, प्रेशराइज कर रहे हो, नैग कर रहे हो me to go to sleep. Why have you been forcing me to go to sleep यानी मुझे तब से क्यों जोर दे रहे हो इतना, क्यों फोर्स कर रहे हो कि मैं सो जाऊं, मैं सो जाऊं, सो जाओ सो जाओ की रट क्यों लगा रखी है? Why have you been forcing me और पुशिंग मी और कंपेलिंग मी और प्रेशराइजिंग मी और nagging me to go to sleep. इस तरीके से हिंदी की इस बात को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। एक ही बात को कहने के बहुत से तरीके हो सकते हैं। हर लैंग्वेज में एक ही बात को एक्सप्रेस करने के अलग-अलग तरीके होते हैं और ये डिपेंड करता है from person to person, vary करता है कि कौन किस तरीके से बोलता है। लैंग्वेज में एक पर्सन की एक अपनी क्रिएटिविटी भी होती है, सब अलग-अलग तरीके से बात करते हैं, सबका एक अलग ही स्टाइल होता है। इसको हम सिंपली ऐसे भी कह सकते हैं, repeatedly telling me. Why have you been repeatedly telling me to go to sleep? क्यों बार बार मुझे कहे जा रहे हो कि मैं सो जाऊं, कि मैं सो जाऊं, सो जाओ सो जाओ की रट क्यों लगा रखी है? So that's it for this video. I hope you have liked this video and you have certainly learned something from this video. If you really want to keep improving your English just like this, don't forget to subscribe to this channel if you haven't already. Thank you very much for watching this video lesson. We'll talk in the next one. Till then, take care and bye.